आल राइट तो हमारे 400 फुटी ए करन अर्जुन के मिलन की वो घड़ी आच चुकी है कि हमको गॉड्जलाइक्स कॉंग गा निव अम्पायर का निव ट्रेलर देखने को मिल चुका है and I have to say that this one did not disappoint मतलब वो कहते हैं न की बड़े अच्छे लगते हैं यही वो बड़े हैं फिर पहले बता दे रहा हूँ ट्रेलर ब्रेकडाउन है तो इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी होंगी जो आपने स्पॉर्ट नहीं करी होंगी और इस पूरे ट्रेलर को मैं खोल के रख देने वाला हूँ तो इसी वज़े से पोटेंशल पॉइलर्स हो सकते हैं मूवी को लेकर ट्रेलर स्टार्ट होता है कॉंग के हाथ के साथ जो हम लोगों ने पुराने ट्रेलर में भी देखा था इसको गॉंटलेट के साथ आउग्मेंट कर दिया गया है क्यों को मूवी में चोट लगने वाली है और उसका कारण हमको इस ट्रेलर में पता भी लग जाएगा कि क्यूं लेकिन जैसे कॉंग धरती से निकल रहा है वैसे गॉडजिला पानी से बाहर निकल रहा है लेकिन उसके बाद हम गॉडजिला को देखते है जो बिर्जेस को काटता हूँ आगे बढ़ रहा है अपने डॉर्सल फिंस के तुरू और इसको देखकर मज़े गॉड्जिला वर्सिस कॉंग के वो शिप्स को काटने वाले शॉट की याद आ गई जिसमें गॉड्जिला अपने प्लेट का इस्तमाल करके शिप्स को काट देत जाता है और बताया जाता है कि उसको सोट ओफ विजन दिखने शूरू हो चुके हैं जो हमारी मॉंस्टर से कनेक्टेड है और अगर नंगी आखों से देखू के ताइसा लगेगा कि यह ओबिसली कॉंग को लेकर कनेक्शन होगा लेकिन नहीं अगर आप इस वाले शॉर्ट पावर अप करने के लिए जातक मुझे लगता है तो जिया को विजन दिखाने के लिए मौत्रा ही रिस्पॉंसिबल है क्योंकि हम लोगों को पता है कि एक सर्टेन ग्रूप पीपल था जो मौत्रा को पूछता था एंड जो होलो अर्ट में हमको लोग दिखाये गए है वो प्रॉबबली यही सारे लोग होंगे और मौत्रा भी जिया से इसी बात को लिकर कम्यूनिकेट करने की कोशिश कर रही है तो वोट आइम गैसेंगे इसकी मौत्रा इस मुवी में भी एक बहुत जादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी और प्रॉबबली इसी चीज का हि जिया की आख में दाट इस गूइंग तो रिटर्न इस मुवी एस वेल लेगिन इनी सारे विजन की बीच में हमें गौडजिला का भी बहुत रापिट जा विजन देखने को मिलता है जिसमें को गौडजिला ब्लू कलर का दिखा ही देता है हम लोगों ने पिछले वाले ट् इसमाल करके गिडोरा को अराया था और फॉर सम रीजन वो इस पावर का इस्तमाल दुबारा कर रहा है और इसी शॉट की कंटिनुटी में एक और शॉट आता है जिसको देखोगे तो ऐसा लगता है कि गौडजिला अपनी न्यूक्लियर पल्स का इस्तमाल कर रहा है और प्ल्कुल भी नहीं है क्योंकि अगर आप फ्यान से देखते हो तो गौडजिला वहां कोने में खड़ा हुआ है किसी और मॉंस्टर से वाइड करता हुआ अब यह मॉंस्टर कॉन है इस पे हम लोग आगे बात करेंगे क्योंकि वो इस पिच्चर का बहुत इंबॉत अस्प मतलब स्कार किंग कॉंग के ऊपर बैट के पतानी क्या करने की कोशिश कर रहा है वैलेंटाइन्स दे है तो देख लो अपने साब खेर इसके बाद हमको पूरी मुवी का थोड़ा और सेट अप करने की कोशिश की जाती है जिसमें बताया जाता है कि जिया जो है उसको एक ए एक प्रॉपर लुक देखने को मिलती है विच वाइट सुपब बाइद वे मैं इसके पिंक और ब्लू लुक दोनों को ही बहुत जादा एंजोई कर रहा हूं लेगिन इसके साथी साथ एडम विंगार ने ये भी कहा कि सिर्फ यही दो लुक नहीं है जो हमको इस पिचर में गौडजिला के देखने को मिलेंगे उनोंने का कि गौडजिला ओल्ट इस मूवी में एवॉल्व होता जाएगा और इस वजह से उसके लुक चेंज होते रहेंगे और आयम टोटली लुकिंग फोरवड तो दिस और जैसे जैसे ट्रेलर प्रोग्रेस करता है हमें उसके एव यह मोनार्क वाले वापिस आ चुके हैं इस बंदे के शुल्डर पैट्स को देख कर कंफर्म हो जाता है ऐसा बोला जा रहा है कि बंदा डैन स्टीवेंस जो है यह स्टीफन रांडा का रोल प्ले करेगा मतलब यह बिल रांडा से किसी वे में रेलेटेड होगा अब जिसने लेकिन इसके साथ ही साथ उनको मिलता एक हैंड प्रिंट जो बिलॉंग करता है स्कार किंग को उसके बाद यह लोग पहुंच जाते स्कार किंग की गुफा में जहां पर इनको और भी कई सारे एपस मिलता है यह सारी चीज़े हमने पुराने वाले ट्रेलर में भी देख ली जाता है अपने एपस के पास में लेकिन वहां पर उसकी मुलकात होती है उनके लीडर स्कार किंग से अपने आप में एक बहुते इंट्रेस्टिंग करेक्टर है क्योंकि बस वह दिखता ललू बंजू है लेकिन वह कॉंग से जादा अच्छी तरह से यूज कर सकता है जैसे जैसी कॉंग उसके उपर अपनी आक्स से वार करता है वो सबसे पहले उसे अपने विप से ब्लॉक करता है घुटनों पर बैट कर मतलब अपनी बॉडी को कॉंग से जादा अच्छी तरह से इस्तमाल कर सकता है और उसका विप जिसको मैं पहले काफी अंडरेस्टिमेट कर था वो किसी monster के vertebral column से बना हुआ है इतना ही नहीं उसके दूसरे end पे कुछ crystal नुमा चीज लगी हुई है जो काफी नुकीली सी लगती है जब kong उसको पगड़ने की कोशिश करता है तो उसको खुदी इस चीज से चोट लग जाती है और इतना ही नहीं अगर आप ध्यान से द जानता है वहीं पर दूसरी तरफ स्कार किंग अपने विप का बहुत ही जादा एफिशेंटली यूज कर रहा है अपने हातों और पैरों का इस्तमाल करके और उसको देखकर ऐसा लग रहा है जैसे वह warrior डाइप का कुछ हो इन फैक्ट ट्रेलर के आखरी फिरिम को अगर है उसके पास एक और बहुत सबसे बड़ा खतरनाक वेपन है और उसका नाम है शिमो जिसकी आखो को हम ट्रेलर के अगले शॉट में भी देख सकते हैं और यह प्रॉबिब्ली मॉंस्टर वर्स का सबसे खतरनाक मॉंस्टर होगा एंड उसे तो नहीं बड़ उसकी पावस को हम इस नेक्स शॉट में देख सकते हैं अई गिफ क्रेडिक तो लेजेंडरी नव्यू भी उन लोगों ने कुछ तो छुपा के रखा है पिचर के लिए तो शीमो के बारे में जितनी इंफरमेशन मैं जोगार पाया हूं मैं आपको उतना बताने की कोशिश करता हूं तो टो में आया था तो मतलब समझ रहे हो शीमो इस दा फॉर्स मॉंस्टर तु एवर हैब एग्जिस्टेड इन लेजेंडरी इस मॉंस्टर वर्स और अगर सूत्रों की माली जाय तो ऐसा कहा जा रहा है कि उसकी वज़ा से सारे मॉंस्टर्स क्रिएट हुए हूंगे नो ऐसा कैसे हुआ इस पारे में कुछ भी नहीं पता यह सारी कि सारी कहानी हमको मुवी में देखने को मिलेगी लेकिन तु मी इट साउंद्स प्रिटी इंट्रेस्टिक और इसकी पावस के बारे में भी हम लोगों ने जान ही लिया है इस फाले शॉट को देखकर जिसमें गॉट्जिला जैसे कि जब हमकी डूरा को सबसे पहली बार किंग ऑफ दा मॉंस्टर में देखते हैं तो वो बरफ में मिलता है क्यों मिलता है I mean किसी ने तो उसको वहाँ पे पहली बार फ्रीज किया होगा ना फिर इस मूवी में भी हम गॉट्जिला को बरफ तोड़के ही बाहर निकलता हुआ देखते हैं तो स्कार किंग शीमो को अनलीश करता है लावा के परदे के पीछे से जो मुझे लगता है कि उसके लिए एक बहुती बढ़िया प्रिजिन की तरह एक कर सकती है क्योंकि उसके पास आइस की पावर्स है तो सिर्फ उसको फायर या लावा ही कैद करके रख सकता है जो बताता है कि स्कार किंग कितना स्याधा इंटेलिजेंट है और शीमो बाहर निकलता ही सबसे पहले कॉंग पर अटाक करता है कॉंग अपनी एक्स का इसको ब्लॉक करने की कोशिश करता है लेकिन इट डज नॉट वो अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर करने निकलना पड़ेगा क्योंकि उसके डॉसल फिंग शीमो की पावस के सामने काम नहीं करने वाले और जैसी गौड जिलो को यह बात समझ में आईगी हो निकल पड़ेगा अपना रंग बदलने के लिए लेकिन इस शॉट को अगर और भी ध्यान से देखते हो तो आपको इस बात का भी realization होगा कि शीमो की ice breath सिर्फ कॉंग की axe तक नहीं रुप जा रही है उसके हाथ तक भी पहुंच रही है जो probably reason है उसकी arm injury का जिस वज़े से उसको बापिस जाना पड़ेगा और वो जो infinity conflict type की चीज़ है वो मिलेगी तो एक monster की एक fook कितना घतरनाक damage करती है इसके बाद हमें काफी सारी rapid type की sequences देखने को मिलती है जिसमें kong को upgrade मिल चुका है इसके बाद godzilla और kong का मिलाप होता है लेकिन for some reason they start fighting again मतलब godzilla pink color के atomic red मारता है पिर आमेड विरामेड तोड देता है लेकिन एक बहुत ही असा सीन आता है इसको अगर आप धियान से देखते नहीं नहीं करके 20 फुट का तो उसका दात होगा जो उसके मूँ से बाहर निकलके दो बिल्डिंग दूर किरता है and that is why I love monsterverse they do shit that no one else can even think about लेकिन इसी बीच एक interesting shot और भी देखने को मिलता है जहां पर हम एक बार फिर से godzilla को blue color में देखते हैं और वो किसी अलग जगे पे ज इन चीज कर रहे है और वो nuclear pulse को इमिट कर रहा है अब यह location Brazil से completely different है तो जहां तक मेरा speculation है Godzilla यहां पर भगोड़ा पंती करने की कोशिश कर रहा है उसकी Shimu से fight हुई उसको realization हुआ कि वो उसके सामने नहीं टिक सकता तो वो गया अपने आपको upgrade करने के लिए although I am not completely sure about this लेकिन मैं आपसे जानना चाता हूँ कि आपको इस पूरी चीज के बारे में क्या लगता है तो इस वीडियो को यहीं पर wrap up करेंगे जाने से वेले कॉमिक वर्स से मैं हूँ हूँ है तो वीडियो को like करना नहीं तो कॉंग करके तुम्हारा विदार